नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, आयोग की तरफ से दो अपडेट है, स्वतः आयोग से ही है, आयोग के अध्यक्ष के द्वारा ही ये अपडेट है। मैं आपको बता देना चाह रहा हूँ कि जो UPPCS 2022 मेंस का एग्ज़ाम हुआ है उसके रिज़ल्ट की बात करेंगे और फाइनल रिज़ल्ट तक की भी हम बात करेंगे, ठीक है। और 2023 का आवेदन कब आ रहा है इसके विषय में बात करेंगे। और आर ओ आर ओ 2021 का जो रिज़ल्ट है, भाई ये रिज़ल्ट किसी कारण से रुका हुआ है, आप सभी लोगों को रिज़ल्ट प्राप्त हो जाएगा, इसके लिए निश्चिंत रहें। लेकिन जो सूचनाएँ हैं आने के काफ़ी दिन पहले ही जब होने लगेगा तो प्राप्त हो जाएगा, क्योंकि जब आने ही वाला था तो प्राप्त हो रहा था, किसी कारण से ये रुक गया है, तो इस वजह से थोड़ी इसकी सूचनाएँ हम अभी आप सभी लोग पास नहीं पहुंचा पाएंगे, इसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं, आप सभी लोग हमें क्षमा करिएगा। बाकी हम बात करते हैं कि यूपीएससी की आईएएस से पहले पीसीएस परीक्षा 2022 का अंतिम परिणाम जारी कर दिया जाएगा, ये स्वतः आयोग के अध्यक्ष द्वारा भी कहा गया है। आपको बता दें कि पीसीएस का परिणाम 15 अप्रैल तक आ सकता है, एकदम फाइनल बात कर रहे हैं। मेंस का जो परिणाम है ये आप सभी लोग को हो सकता है कि ये जनवरी के लास्ट तक में जैसे भी हो आप सभी लोग इसका आ, मिल जाएगा, फरवरी, मार्च, अप्रैल, जनवरी लास्ट या फरवरी के पहले में, क्योंकि अप्रैल तक में वो फाइनल रिजल्ट देने की पूरी की पूरी बात कही गई है। तो एक आध महीने के अंतराल के अंदर में जैसे 21 का इंटरव्यू चला तो वो भी चलेगा, तो उसके लिए कुछ समय दिया जाएगा, तो उसी के कुछ समय पहले ही ये आपको मेंस का परिणाम मिल जाएगा। लेकिन निश्चिंत रहें, फाइनल हो जाना है अप्रैल तक में। बात कर लेते हैं कि देखिए, आयोग का अध्यक्ष का कहना है कि पूरा प्रयास रहेगा कि साक्षात्कार कराकर अप्रैल में परिणाम जारी कर दिया जाए। ऐसे ही पीसीएस 2023 का आवेदन फरवरी और मार्च, यानी फरवरी लास्ट के मार्च के पहले सप्ताह में आ जाएगा, उन्होंने कहा, और उसकी प्री परीक्षा 14 मई को कराई ही जाएगी, ये भी बात कही है। और ये भी बात कही है कि मुख्य परीक्षा 23 सितंबर से ही कराई जाएगी, ठीक है। उन्होंने बताया कि भर्तियों में होने वाली देरी अब नहीं होगी, युवाओं को परिणाम में लंबा इंतजार अब करना नहीं पड़ेगा। तो ये क्लियर हो गया उनके कहने के आशय से, अगर कोई दिक्कत परेशानी नहीं होती, क्योंकि आयोग अब चाह रहा है अब यूपीएससी से भी आगे निकल जाए परिणाम देने और लेने में, क्योंकि ओटीआर तकनीक भी आयोग लेके चला ही आया है। जिनको नहीं पता हो ओटीआर तकनीक तो आयोग की साइट पे जा करके वो ऑफिशियल है नोटिस, उसको डाउनलोड करके पढ़ लें भैया वो क्या है कैसे है, ठीक है। तो अब ये एक बेहतरीन चीज़ होने वाली है आप सभी लोगों के लिए। तो कुछ हो रहा है तभी ये चीज़ें आ रही हैं। अब 23 का आवेदन काफ़ी लोग पूछ रहे हैं, तो जान जाइए भाई फरवरी लास्ट से मार्च के पहले सप्ताह में आवेदन फॉर्म भरने का आ जाएगा। एग्ज़ाम डेट आपको पता ही चल गया है।
मेंस का एग्जाम डेट टलने के आसार किए भी जा सकते हैं, नहीं भी, क्योंकि अध्यक्ष जी के माध्यम से कहा गया कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन कुछ कारण यदि होता है तो हो भी सकता है। तो निश्चिंत रहें, अपडेट आप सभी लोगों को चैनल से प्राप्त होती रहेगी। तो भैया जो भी चैनल पर नया आ रहे हो, अभी चैनल को एक लाल बटन दिख रहा होगा, सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी लोगों से मिस ना होने पाए। दोस्तों बता दें कि यूपीपीएससी में एक साक्षात्कार शुरू होने वाला है जो कि 12 से प्रवेश पत्र जारी कर दिया गया है। वो है राजकीय मेडिकल कॉलेजों में दो विषयों के तीन पदों के असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती का साक्षात्कार है जो कि 12 और 13 जनवरी को होना है। तो ये भी जानकारी आप सब लोग साथ में इसी वीडियो में फ्री में शेयर कर दिया हूँ। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें और आपको बता दें वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, जिसको देखते ही हमको अच्छा लगता है और हम आप सभी लोग के लिए और भी अच्छे तरीके से कार्य कर पाते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।